मेरी यहाँ में तो मस्त बोनस मिलती है।
Register and get 2500 welcome bonus. Khelo Asli Fantasy on Cricket.com. Download Cricket.com now. खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है। जिम्मेदारी से खेलें।
तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका स्पोर्ट्स तक में। कल आपको देखने मिला सीएसके और एसआरएच के बीच में मैच और इस मैच में एसआरएच जो है विजेता बनकर सामने आई और एक खिलाड़ी जो सबको इम्प्रेस कर रहे हैं वो है Abhishek Sharma. क्या वो इनिंग खेली थी और जिस तरह से उन्होंने सेकेंड ओवर में आके बल्लेबाजी की, एक रिकॉर्ड बनाया, उस रिकॉर्ड के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन 12 गेंदों में सैंतीस, जी हाँ सैंतीस रन बनाए, जिसमें तीन चौके और चार छक्के शामिल थे और काफ़ी ज़्यादा जो है इम्प्रेस नज़र आए हैं उनके मेंटर Yuvraj Singh. और उनके मेंटर को उन्होंने मैच के बाद धन्यवाद भी दिया। मैच के ऊपर क्या कुछ कहा Abhishek Sharma ने, इस वीडियो में बात करेंगे। और इतने अच्छे इनिंग्स जो है खेली उन्होंने, इससे पहले आपको याद होगा मुंबई इंडियंस के खिलाफ भी उन्होंने उनका विस्फोटक इनिंग आया था, उस इनिंग को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा Yuvraj Singh इम्प्रेस थे। लेकिन किस बात पर जो है युवी अब अभिषेक को डांटते नजर आ रहे हैं, इस वीडियो में उसको लेकर भी बात करेंगे एक एक करके। क्या रिकॉर्ड बनाया अभिषेक ने, क्यों इम्प्रेस होने के बावजूद जो है युवी अभिषेक को डांटते नजर आ रहे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि अभिषेक ने पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में क्या कहा युवी पा के लिए, आइए देखते हैं। उन्होंने कहा, गेंदबाजी करते समय हमें लगा कि ये स्लो विकेट है, हमें पता था कि हम अगर पावर प्ले में रन बनाएं तो हम स्कोर को काफी आगे ले जा सकते हैं। इस IPL से इस IPL से पहले हमारे पास मौका था खुद को तैयार करने का। बड़े स्कोर मैटर करते हैं, मैंने उसी लय में आज बल्लेबाजी की। इसके लिए युवी पाजी यानी कि Yuvraj Singh, ब्रायन लारा और मेरे पिता को बहुत बहुत धन्यवाद। आपको याद होगा कि इस सीजन से पहले ब्रायन लारा एसआरएच के साथ एसोसिएटेड थे और काफ़ी टाइम उन्होंने यंगस्टर्स के साथ स्पेंड किया था और उन यंगस्टर्स में Abhishek Sharma भी शामिल थे और कहीं ना कहीं इसी कारण उन्होंने ब्रायन लारा को भी thank you कहा है। यहाँ पर तो उन्होंने thank you किया और जिस तरह से उनकी बल्लेबाजी आई आ, कल चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ, वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस थे Yuvraj Singh उनके मेंटर, लेकिन डांटते नजर आए। उन्होंने एक्स यानी कि ट्विटर पे अपनी नाराज़गी किस बात को लेकर जताई है, आइए देखते हैं।
उन्होंने कहा, जी हाँ, आप देख सकते हैं ये जो है एम आई एम आई और SRH के मैच को लेकर उन्होंने सबसे पहले किया था। आपको याद होगा 50 रन बनाए थे उस मैच में भी Abhishek Sharma ने, और उस मैच में भी प्लेयर ऑफ the match बने थे। और युवराज ने उस मैच में भी काफ़ी ज़्यादा इनकी तारीफ की थी, लेकिन उस मैच में भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा डांट लगाई थी। लेकिन कल के मैच में भी उन्होंने एक डांट लगाई थी युवराज ने Abhishek Sharma के को लेकर। उन्होंने कल के मैच के बाद कहा, I am right behind you boy, well played again, but bad shot to get out on. अब आपको बता दें कि तीसरे ओवर में ही दीपक चहर के एक गेंदबाज जो है गेंदबाजी पर आउट हो चुके थे अभिषेक और वापस पवेलियन चले गए थे, लेकिन तब तक डैमेज हो चुका था और SRH का अपर हैंड था और SRH जो है ये मैच जीत चुकी थी। तो उन्होंने Yuvraj Singh ने एक बार फिर से बता देते हैं एक्स पर क्या कहा। उन्होंने कहा, I am right behind you boy, well played again, but bad shot to get out. और इसके अलावा उन्होंने एक वीडियो भी शेयर किया था और उस वीडियो में एक शख्स जो है दूसरे शख्स के पीछे एक डंडे के साथ भाग रहा है। इससे पहले एमआई के खिलाफ जो मैच हुआ था वहां पर भी अभिषेक का काफी शानदार प्रदर्शन था और उस प्रदर्शन को लेकर भी युवराज काफी ज्यादा इंप्रेस थे, लेकिन तब भी उन्होंने अभिषेक को डांट लगाई थी। और किस बात को लेकर उन्होंने डांट लगाई थी, आइए देखते हैं। उस ट्वीट में उस वक्त जो है एक्स पे युवराज ने क्या कहा था। उन्होंने कहा था, वह सर अभिषेक वाह, great innings, but what a splendid shot to get out on. लातों के भूत बातों से नहीं मानते। स्पेशल, यहाँ पर उन्होंने स्लिपर का इमोजी डाला था, स्पेशल चप्पल waiting for you now Abhishek Sharma, great knock by classy. तो यहाँ पर युवराज जो हैं काफी ज्यादा इंप्रेस तो हैं, लेकिन जिस तरह से लगातार अभिषेक गलत शॉट लगाकर आउट हो रहे हैं, शायद अभी शायद Yuvraj Singh उनसे उस बात को लेकर इंप्रेस नहीं है। इसके अलावा हमने इस वीडियो में आपको बताया कि एक रिकॉर्ड भी बनाया है अभिषेक ने। अब वो रिकॉर्ड क्या है आइए जानते हैं। आपको बता दें कि किसी भी IPL मैच के दूसरे ओवर में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन चुके हैं अभिषेक, और उन्होंने सुनील नरेन और क्रिस गेल के रिकॉर्ड को तोड़ा है। Abhishek Sharma ने दूसरे ओवर में 26 रन बनाए, मुकेश चौधरी की वो ओवर थी और इससे पहले सुनील नरेन और क्रिस गेल के नाम ही रिकॉर्ड था, 24 रन रन बनाए थे उन्होंने। सुनील नरेन की बात की जाए तो साल 2019 में वरुण चक्रवर्ती के खिलाफ उन्होंने ये किया था और क्रिस गेल ने 2015 में भुवनेश्वर कुमार के खिलाफ और क्रिस गेल ने ही 2012 में मनप्रीत गोनी के खिलाफ ये रिकॉर्ड बनाया था। उम्मीद करते हैं जिस तरह से Abhishek Sharma की बल्लेबाजी चल रही है, आप काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो गए अगर आप SRH फैन है और इंडियन क्रिकेट फैन है। आप उनकी बल्लेबाजी के वो लेकर कैसा समझते हैं, क्या लगता है, कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइए। Leave your comments in the comment section below. उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।